हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel Nitesh education 27 पर। तो स्टूडेंट्स, जैसा कि लास्ट क्लास से हम लोग UGC NET के क्वेश्चन पेपर्स को डिस्कस करते चले आ रहे हैं, अब आज हम लोग जो है आपका UGC NET का जो 17 October को एग्ज़ाम हुआ है उसके shift 1 में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं उसको डिस्कस करेंगे। जैसा कि मेरे कुछ स्टूडेंट्स ने जो उनको याद था कुछ क्वेश्चंस मुझे बताए हैं, उसके आधार पे मैंने ये वीडियो बनाया है। तो देखते हैं कौन-कौन से क्वेश्चंस जो है आपका 17 October के shift 1 में पूछे गए हैं। हाँ, तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया है आपका मेमोरी से, जिसमें रैम को लेकर क्वेश्चन है। उसमें दिया गया है, असर्शन दिया गया है यानी कथन है, RAM is a volatile memory, और रीज़न दे रखा है when power of और failure data retain in memory. यानी कि असर्शन जो कह रहा है कि RAM is a volatile memory, बिल्कुल सही बात है, रैम क्या है, एक वोलेटाइल मेमोरी है। कारण कह रहा है कि जब पावर सप्लाई ऑफ हो जाती है कंप्यूटर की, लैपटॉप की या मोबाइल की, तो डेटा फिर भी मेमोरी में रिटेन रहता है। तो देखिए ये जो कारण है ये बिल्कुल गलत है। ये कारण जो है, ये रीज़न जो है, ये फॉलो नहीं कर रहा है असर्शन को। असर्शन तो सही है। अब रैम के बारे में हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि आखिर रैम है क्या। जैसा कि देखिए रैम जो है मेमोरी, इससे बहुत क्वेश्चंस आपका पूछा जा रहा है, तो मेमोरी सेक्शन में बार बार से आपसे कह रहा हूँ कि इसको जो है आप पढ़ते रहिए, क्योंकि कम से कम एक से दो क्वेश्चन पूछा ही जा रहा है। तो देखिए जैसे पूछा गया, जैसे देखिए क्या है रैम के बारे में, RAM is the main memory in a computer and it is must much faster to read from and write to than other kinds of storage such as hard disk drive, solid state drive, SSD और ऑप्टिक ड्राइव। रैम क्या है, रैम देखिए एक मेन मेमोरी है कंप्यूटर की, और ये इसकी स्पीड जो है और सभी से तेज होती है, ठीक है। जैसे इसके एग्जांपल क्या क्या है, जैसे हार्ड डिस्क ड्राइव है आपका, एचडीडी है, सॉलिड स्टेट ड्राइव है, एसएसडी है और ऑप्टिक ड्राइव है। अब देखिए सेकंड पैराग्राफ लिखा है रैम यानी random access memory is a volatile, ठीक है, इसको याद रखिएगा, रैम क्या है, वोलेटाइल मेमोरी है, हमेशा पूछा जाता है। नेक्स्ट है इसका देखिए, that means data is retained in RAM as long as the computer is on but it is lost when the computer is turned off. यानी कि रैम में डेटा तभी तक रिटेन रहता है जब तक आपका कंप्यूटर ऑन होता है। एक बार कंप्यूटर की पावर सप्लाई ऑफ हो जाती है तो डेटा जो है वैनिश हो जाता है, यानी कि डेटा इसमें क्या है, टेम्परेरीली स्टोर्ड होता है। बस यहीं पर वो रीज़न जो है गलत था, उसमें लिखा था परमानेंट, यहाँ पर है टेम्परेरी स्टोर होता है। अब देखिए क्या है, when the computer is rebooted the OS यानी operating system and other files are reloaded into RAM usually from an HDD और एसएसडी। फिर जब आप दोबारा कंप्यूटर को ऑन करते हैं या रीबूट करते हैं तो फिर से जो है डेटा वापस इसमें आके स्टोर होता है टेम्पोरेरीली, जब तक सप्लाई कंप्यूटर को मिलती रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका पूछा गया था, teacher play active and interactive role at which of the teaching level. First है आपका मेमोरी लेवल, सेकंड है अंडरस्टैंडिंग लेवल, थर्ड ऑप्शन है रिफ्लेक्टिव लेवल एंड डी है नन ऑफ द अबव। तो देखिए इसका सही आंसर है रिफ्लेक्टिव लेवल। अब इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग देखते हैं कि आखिर होता क्या है। तो देखिए जो आपका रिफ्लेक्टिव लेवल ऑफ टीचिंग है, reflective teaching is a process where teacher think over their teaching practices. यानी कि रिफ्लेक्टिव लेवल ऑफ टीचिंग क्या होती है, जिसमें टीचर जो है अपनी टीचिंग प्रैक्टिसेस के बारे में समीक्षा करता है, रिव्यू लेता है, फीडबैक के द्वारा अपने आप को जांचता है, analysing how something was taught and how the practice might be improved और change for better learning outcomes. यानी कि टीचर जो पढ़ा रहा है उसी का रिव्यू लेता है, खुद की समीक्षा करता है, सेल्फ एनालिसिस करता है खुद का कि उसने जो पढ़ाया सही पढ़ाया कि नहीं, कहीं इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है कि नहीं, ये सारी चीज़ें। तो देखिए कुछ बेसिक नॉलेज भी ले लेते हैं। इसके अलावा जो आपका मेमोरी लेवल है, मेमोरी लेवल सबसे लोअर लेवल की टीचिंग है, सबसे लोअर लेवल की टीचिंग होती है मेमोरी लेवल टीचिंग। देखिए इसके जो संस्थापक हैं, इसके जो फाउंडर हैं, उनको हर्बर्ट को माना जाता है। दूसरे हैं, दूसरा है अंडरस्टैंडिंग लेवल, ये इसके जो संस्थापक हैं मॉरिसन को माना जाता है। और रिफ्लेक्टिव लेवल जो है आपका थर्ड लेवल है, टॉप मोस्ट लेवल है, और इसके जो है हंट को माना जाता है संस्थापक। तो इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किसको किसने दिया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका पूछा गया था, which of the following is a positional average, यानी कि इनमें से कौन सा, कुछ ऑप्शन दे रखे थे फॉर पोजिशनल एवरेज है। तो देखिए पोजिशनल एवरेज जो है मीडियन एंड मोड, ये दो जो है पोजिशनल एवरेज हैं। देखिए अब होता क्या है, इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं क्या है। There are two types of positional average, the median and the mode. Median क्या है, देखिए the median is the average value of the series in which half the values are less than the median and half the values are greater than the median. देखिए मीडियन होता क्या है, <clears throat> मीडियन की हम बात करें तो मीडियन वो वैल्यू होती है, जैसे मान लीजिए डेटा है two three four five six seven eight nine, ठीक है, और ये टेन। तो मीडियन वो डेटा होता है, मान लीजिए मैंने ये सिक्स ऐसे मान लीजिए, मीडियन वो वैल्यू होती है जो कि पूरे डेटा को दो पार्ट में डिवाइड करती है बीचों बीच से, यानी कि आधा जो डेटा है वो मीडियन से लेस होता है और आधा जो डेटा है वो मीडियन से ग्रेटर होता है। तो यहाँ पर देखिए ये जो रॉ डेटा मैंने लिख रखे हैं two three four five six seven eight nine ten, यहाँ पर मीडियन है आपका सिक्स, क्योंकि मीडियन जो है आधे डेटा को अपने, आधा डेटा जो है मीडियन से कम है और आधा डेटा मीडियन से ज़्यादा है, यानी दो इक्वल पार्ट में क्या कर दे रहा है, डिवाइड कर दे रहा है टू पार्ट्स में। तो इसे हम कहते हैं मीडियन, जो पूरे डेटा को दो पार्ट में डिवाइड कर देता है। अपर पार्ट जो, कोई एक पार्ट में लोअर डेटा होते हैं मीडियन से, दूसरे में हायर। अब देखिए मोड क्या होता है, तो यहाँ पर देखिए लिखा है the mode the second positional average shows a higher frequency in the series. अब देखिए मोड क्या होता है। अब मोड मान लीजिए कोई मैंने कुछ डेटा लिखे हैं two two three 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 four five six seven seven eight. अब इसमें अगर मोड निकालने की बात कही तो देखिए जिस डेटा में जिस नंबर की हायर फ्रीक्वेंसी होती है, हायर फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या हुआ, जैसे हायर फ्रीक्वेंसी का मतलब जो डेटा सबसे ज़्यादा बार यूज़ हुआ है। तो अब ये जो मैंने रॉ डेटा लिखा है इसमें देखिए कौन सा नंबर सबसे ज़्यादा बार है, तो टू टू जो है टू ही बार है, थ्री जो है थ्री बार है, फोर वन बार है, फाइव वन बार है, सिक्स वन बार है, सेवन टू बार है। तो यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी है, फ्रीक्वेंसी है थ्री की, इसलिए यहाँ पर जो मोड होगा इस डेटा का वो होगा थ्री। तो इसी को कहा जाता है मोड, यानी हायर फ्रीक्वेंसी का जो डेटा होता है वही क्या है आपका मोड कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका पूछा गया था, if a car travel sixty kilometre in fifteen minutes and ninety kilometre in ten minutes, find the average speed. ठीक है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया था और इससे इजी कुछ हो ही नहीं सकता। सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया था, एक कार जो है आपका साठ किलोमीटर चलती है पंद्रह मिनट में और नब्बे किलोमीटर चलती है टेन मिनट में, फाइंड द एवरेज स्पीड। तो एवरेज स्पीड का देखिए सिंपल सा फार्मूला क्या होता है, एवरेज स्पीड का total distance upon total time, यानी कि speed equal to distance upon time, ये तो आपको पता ही है, S equal to D upon T, ये हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है। तो यही फार्मूला यहाँ पर लगा है। तो अब देखिए टोटल डिस्टेंस क्या है, अगर टोटल डिस्टेंस आप देखिए तो सिक्सटी किलोमीटर ये है आपका, ठीक है, आपका सिक्सटी किलोमीटर ये हो गया और प्लस नाइन्टी किलोमीटर, तो यहाँ हमने फार्मूले में रख दिया सिक्सटी प्लस नाइन्टी, और टाइम कितना है total ten minutes plus fifteen minutes, यहाँ पर हमने इसको रख दिया टेन प्लस फिफ्टीन, और इसको हमने जब जोड़ा ऊपर वाला ऐड किया तो वन फिफ्टी आया, दूसरा आया ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव सिक्स जा ट्वेंटी फाइव सिक्स जा वन फिफ्टी, तो ये आपका आंसर हो गया किलोमीटर पर मिनट। देखिए आंसर मिनट टाइम मिनट में था, इसमें छेड़खानी नहीं की, किलोमीटर में था डिस्टेंस, इसमें छेड़खानी नहीं की, तो आंसर क्या है आपका six kilometre per minute. Next question आपका देखिए आया था, a product is sold for rupees fifteen hundred at a discount of forty percent and earned profit of twenty percent, then calculate the cost price. Question बहुत ही अच्छा है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत इजी क्वेश्चन है। क्वेश्चन आपका पूछा गया था, एक प्रोडक्ट जो है उस पर पंद्रह सौ रुपये का वो प्रोडक्ट है जिसपे चालीस परसेंट डिस्काउंट मिल रहा है और उसके बाद भी जो दुकानदार है बीस प्रतिशत उस पर कमाई कर रहा है, प्रॉफिट ले रहा है। तो then calculate the cost price, यानी कि आपसे क्या पूछा है यहाँ पर, कॉस्ट प्राइस पूछा है। तो देखिए क्या है, <clears throat> यानी कि प्रोडक्ट, अ, 1500 के प्रोडक्ट पर डिस्काउंट है 40%। जैसे आप भी किसी मॉल वॉल में जब शॉपिंग करने जाते हैं तो क्या है, वहाँ पर महा सेल, बम्पर छूट, ये सब देखते हैं लिखा हुआ, तो उसी टाइप का है। आप कोई प्रोडक्ट लेने गए जो कि 1500 का था, उस पर 40% का डिस्काउंट मिला, उसके बाद भी जो दुकानदार है 20% उस पर प्रॉफिट कमा रहा है, तो कॉस्ट प्राइस क्या होगा। तो देखिए बहुत सिंपल सा फार्मूला है। सबसे पहले हम डिस्काउंट निकाल लेंगे कि डिस्काउंट आखिर कितना दिया जा रहा है। तो डिस्काउंट की अगर हम बात करें तो आपका डिस्काउंट जो है कैसे निकालेंगे, जो 1500 है, 1500 का 40% निकाल लेंगे। तो 1500 का 40% यहाँ पर इसको सॉल्व किया हमने, तो ये 2020 इससे कैंसिल हो जाएंगे। 15 इंटू फोर्टी यानी कि 15 इंटू फोर्टी ये क्या हो जाएगा 600, यानी कि 15 चौक के 60, 600 रुपीज़ जो है डिस्काउंट है। अब ये जो डिस्काउंट है, डिस्काउंट को घटाने के बाद यानी अब हम सेलिंग प्राइस कैसे निकालेंगे, टोटल डिस्काउंट, टोटल रेट क्या था 1500 और उसमें से डिस्काउंट हमने घटा दिया 600, तो 1500 में से 600 आपका सब्ट्रैक्ट हो गया, तो ये आपका डिस्काउंट, ये आ गया सेलिंग प्राइस कितना 900 रुपीज़। अब बस क्वेश्चन हो गया। अब देखिए क्या है, सेलिंग प्राइस आपको पता चल गया, सेलिंग प्राइस आपको पता चल गया कितना है, आपको पता चल गया सेलिंग प्राइस है 900 रुपीज़। कॉस्ट प्राइस आपको निकालना है, इसको क्वेश्चन मार्क बनाइए। प्रॉफिट कितने का मिल रहा है, 20% का, ठीक है। तो फार्मूला क्या होता है, फार्मूला होता है C P equal to hundred into S P, यानी sale price upon hundred plus profit percentage, जो भी प्रॉफिट परसेंटेज होता है, ये कॉस्ट प्राइस का फार्मूला होता है, इसको याद रख लीजिए। अब इस फार्मूले पर आप, अ, रखिए तो क्या है, देखिए इसको सॉल्व करिए, C P equal to hundred S P, hundred S P कितना है 900, अभी जस्ट निकाला, और 100 प्लस 20% प्रॉफिट था, तो ये हो गया 120। तो मैं डायरेक्ट यहाँ 120 लिख दे रहा हूँ। अब इसको, अ, मिनिमाइज़ कर लीजिए, जीरो जीरो कैंसिल हो गया और आपका फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर ट्वेंटी फाइव जा हंड्रेड, और ये आपका हो गया थ्री थ्री जा नाइन, यानी कि ये आपका आ गया twenty five into thirty, that is seven hundred, ये ज़ीरो समझिएगा, ठीक है, सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़, ठीक है। तो अब देखिए ऑप्शन में है सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़, जी बिल्कुल है। तो देखिए यहाँ कॉस्ट प्राइस का डायरेक्ट, अ, सॉल्यूशन भी है, nine hundred into hundred upon one twenty यानी सेवन फिफ्टी रुपीज़। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका पूछा गया था, average marks of 70 students are 32, if we increase three marks of every student then what will be the average. कह रहा है कि 70 बच्चों का जो एवरेज मार्क्स था वो 32 है, सत्तर बच्चों का एवरेज मार्क थर्टी टू है, यानी एवरेज औसत। ये कह रहे हैं कि अगर हम थ्री मार्क्स हर बच्चे में के बढ़ा दें तो नया एवरेज क्या हो जाएगा। तो देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन ये भी पूछा गया है और इसका एक रूल होता है, अगर वो आपको याद होगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो ऑप्शन देखिए इसमें दे रखा है, पहला ऑप्शन है थर्टी फाइव, दूसरा है वन हंड्रेड टू, तीसरा है नाइन्टी सिक्स और चौथा है वन हंड्रेड फाइव। तो सही आंसर इसका वैसे तो है थर्टी फाइव, लेकिन इससे पहले कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन इसके बारे में जान लीजिए कि कैसे थर्टी फाइव हुआ, क्योंकि इसमें कोई भी कैलकुलेशन करने की ज़रूरत हमको नहीं है, ये केवल बाय रूल ही सॉल्व हो जाएगा। तो देखिए क्या है एक्सप्लेनेशन। जब हम किसी भी मीन एवरेज में, जब हम आ, किसी भी ऑब्जर्वेशन में कुछ ऐड करते हैं तो एवरेज भी, न्यू ऑब्जर्वेशन भी, न्यू एवरेज भी उसी रेशियो से ऐड हो जाता है। जब हम कुछ सब्ट्रैक्ट करते हैं तो उसी रेशियो से घट जाता है, जब मल्टीप्लाई करते हैं तो उसी रेशियो से मल्टीप्लाई हो जाता है, और जब हम डिवाइड करते हैं तो उसी रेशियो से डिवाइड भी हो जाता है। इन चारों पॉइंट्स में यही लिख रखा है, मैंने आपको इसको शॉर्ट में बता दिया। तो देखिए क्या है, जैसा कि मैंने बताया कि जब हम किसी एवरेज में कुछ ऐड करते हैं तो नए नए एवरेज नया एवरेज में क्या है, वही चीज़ ऐड हो जाएगी। सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वही सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, मल्टीप्लाई करेंगे तो उसी रेट से मल्टीप्लाई हो जाएगा, और डिवाइड करेंगे तो उसी रेट से डिवाइड हो जाता है। तो यहाँ देखिए, यहाँ कह रहा थ्री मार्क्स जो है इंक्रीज़ कर दिए हैं, तो प्रीवियस क्या था थर्टी टू, और कितने इंक्रीज कर दिए हैं थ्री, तो टोटल एवरेज मार्क्स हो गए थर्टी फाइव। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था और इसका आंसर है थर्टी फाइव। तो इस तरीके से आज इतने क्वेश्चंस जो है पूछे गए थे आपके एग्जाम में। अब कुछ टॉपिक्स मैं आपको लगातार प्रीवियस क्लासेस से सजेस्ट करता आ रहा हूँ कि हाँ आपको कौन-कौन से टॉपिक पर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, जिससे आपके सारे क्वेश्चंस आसानी से सॉल्व हो जाएं। सबसे पहले आप कॉस्ट प्राइस को अच्छे से पढ़ लीजिए, एवरेज को अच्छे से पढ़ लीजिए, एवरेज के अलावा स्पीड, डिस्टेंस एंड टाइम को पढ़ लीजिए, यानी कि कार्य दूरी और समय को पढ़ लीजिए, इससे बहुत क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। रैम को बहुत अच्छे से पढ़िए, मेमोरी अच्छे से पढ़िए, हर सेशन में ये क्वेश्चंस पूछा जा रहा है, हर शिफ्ट में मेमोरी से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। डीआई अच्छे से पढ़ लीजिए, उससे क्वेश्चंस वो तो पूछे ही पूछे जाते हैं। और डीआई भी देखिए, डीआई में आपका एवरेज हमेशा पूछा जाता है, तो एवरेज का काम होता ही होता है। परसेंटेज अच्छे से पढ़ लीजिए। और मैंने बताया था आपको आईसीटी के एब्रीविएशंस जो हैं उनको अच्छे से पढ़ लीजिए, वो हमेशा पूछे जा रहे हैं, शॉर्ट फॉर्म फुल फॉर्म पूछी जा रही है। तो ये सारे जो टॉपिक्स हैं इनको आप अच्छे से पढ़िए। और जो लॉजिकल रीजनिंग है, आपका अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़ है, यानी लेटर सीरीज़ भी कह सकते हैं इसको, नंबर सीरीज़ अच्छे से पढ़िए, क्योंकि इससे हमेशा लगातार क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। और अगर ये सब पार्ट आप ओवरऑल तैयारी करते हैं, पढ़ते हैं, तो आपको बहुत ही फ़ायदा होगा, आपके क्वेश्चंस जो है ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम सॉल्व होंगे।
तो आज हम लोगों ने डिस्कस किया shift 1 17 October के एग्जाम्स के क्वेश्चंस को। आशा करता हूँ आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको यह वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो इन्हें सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर कीजिए और कोई कन्फ्यूजन है तो कमेंट के द्वारा पूछ सकते हैं। Thank you so much. आपका दिन शुभ हो।